तो जैसा कि आपको मैंने बताया था पहले कि हमारा जो pressure pump का video आने वाला है, तो मैं जो हमारे दो water tank है उसमें pressure pump हमने कैसा लगाया है मैं शॉर्ट में आपको बताने की कोशिश करूँगा। छोटा सा video है, ज़रूर देखिएगा। तो ये तो आपने देख लिया था, यहाँ पर हमारा वॉल लगा हुआ है, यहाँ पर यूनियन दी हुई है और ये आप इसके फंक्शन को देखिए, हमने पाइपलाइन कैसी की है pressure pump की, इसको ज़रा आप गौर से देखिए। तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल में भी video मिल जाएगा। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको पूरी डिटेल में एक video बनाकर ज़रूर दे दूँगा। कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। तो यहाँ पर ये जो pressure pump है यहाँ पर चालू है, हमने इसका कनेक्शन सब रेडी कर दिया है, ये pressure pump बिल्कुल चालू हो गया है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एनआरवी लगी हुई है, तीन वॉल लगे हुए है और यहाँ पर जो है तो एक इस, इसका जो पॉइंट गया हुआ है यहाँ से, इसका एक पॉइंट के लिए हमने जो आउटलेट के लिए यहाँ पर दिया हुआ है वो एक अलग से आउटलेट भी दिया हुआ है इसको। तो आउटलेट को भी एक हमने अलग से पॉइंट दिया हुआ है। अगर कहीं गीज़र में ज़रूरत पड़ी, अगर शावर में गर्म पानी नहीं आया तो उसमें भी हम आउटलेट का पॉइंट दे सकते हैं। वैसे तो ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर लगा किसी को तो वहाँ पर दे सकते हैं। इसलिए यहाँ पर हमने एक्सटर्नल पॉइंट इसमें देकर रखा है। बाकी का video तो आपने बाकी देख ही लिया था कि कैसा क्या होता है। हमने दो टैंक फिट की थी, वो भी आपने देख लिया। अगर आपको इसका डिटेल में video चाहिए तो आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए, मैं आपको फुल डिटेल में video इसका बनाकर दे दूँगा। तो यहाँ पर हमारे जो इधर आउटलेट गए हुए हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक ही जो पाइपलाइन थी हमारी पुरानी, उसी में हमने pressure pump को fitting किया है। अगर video पसंद आया तो video को लाइक ज़रूर करें और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इलेक्ट्रिक और Plumbing से रिलेटेड video आपको इस चैनल पर दिए जाते हैं। तो मिलते हैं और एक नए video में और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। Thank you.